हेलो स्टुडेंट गुड मॉर्निंग बालमिंदर के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत हैं आज हम अध्यन करेंगे ककसा 12 बाइलोजी सबसे पहले बात करेंगे सेलेबस के बारे में कि पाठे करम क्या है और उसका अंग विवाजन किस प्रकार का है एकाई से लेकर एकाई 5 तक ककसा 11 के अंदर आपने पड़ ली है और ककसा 12 के अंदर एकाई च्छ से लेकर एकाई 10 तक यानकि पांस एकाई जो है वो कक्षा ट्वेल्ट बाइलोजी के अंदर है तो सबसे पहले एकाई छड़ जो है जनन कि री प्रोडेक्शन कि इस एकाई के तहत चार अध्याय आते हैं यह एकाई जो है वो 11 अंक की है कि और इसके अंदर चार अध्याय आते हैं तो अध्याय एक कि जीवों में जनन कि ईसमें ऑपने जीवन काल के अंदर यह जीवन अवधि के अंदर किस प्रकार से जनन करता तो यह जनन जो है पपरमकोरूप से दो वीदियो के दवारा होता है अलिंगिक जनन और लेंगिक जनन आ लेंगिक जनन जिसमें एक जनक भाग लेता है और जिसमें जनन के समय अर्द सुत्री भी भाजन नहीं होता और इनमें युगमकों का सल्यन नहीं होता और बनने वाली नई संतत्य जो होती है वो आकारी की और अनुवांसी की रूफ से जनक के समान होती है इसलिए इस प्रकार की संतत्य को क्लॉन कहा जाता है तो ये लेंगिक जनन कहलाता है दूसरा जो जनन का प्रकार है वो हैं लेंगिक जनन लेंगिक जनन में दो जनक भाग लेते हैं जिसमें विपरित लिंग वाले जनक होते हैं नर और मादा लेंगिक अंगों के अंदर अर्शुत्री विभाजन होता है जिसके फ़सुरूप युगमकों का निर्मान होता है फिर युगमकों में सल्यन होता है जिससे दीगुनित अवस्ता युगमनज बनती है और युगमनज से नई संतत्ति का निर्मान होता है तो इस प्रकार का जन हैं इसमें एक प्रशन आता है और जो दो नंबर का होता है यह प्रशन है जो बाहर लिखा हैं और इसके अंदर जो लिका हैं वह अंक है कि दूसरा जो अध्या है मुश्पी पाधपौ में लेंगिक जनल पुश्पी पाधपौ में लेंगिक जनन पुश्पी पाजपों को दो संवूव में बाटा जाता है जिम्नो अस्प्रम और एंज्ई उस्प्रम इन्हें अनावर्त बीजी या नगन्बीजी कहा जाता है जिनमें बीज का निर्मान तो होता है लेकिन बीज फल के अंदर नहीं होते यानि जिनमें फल का निर्मान नहीं होता बीज नगन होते हैं तो वो जिमिनो इस्प्रम कहलाते हैं यानि की अनावर्त वीजी कहलाते हैं दूसरा समूझ जो इनका होता है वो आवर्त वीजी होता है जिनमें जनन के समय वीज भी बनते हैं और वीज फल के अंदर होते हैं फल का अंदर मान भी होता है पुस्पी पादपों के अंदर लेंगिक अंग जो होता है वो पुस्प के अंदर परमुक लेंगिक अंग जो होत सबस्क्राइब कookie सबस्साइब किस प्रकार कburg जायंग के अंदर यंग्म का नियुके कोगन का निर्मान कैसे होता है अब का निर्मान किसे होता है और बीज का निर्मान कैसे होता हैं यह सारी घटनाएं जो होती हैं वो इस अध्याई के अंदर पढ़ेंगे और यह अध्याई जो हैं वो चार अंक का हैं इसमें एक प्रशन एक नंबर का आता हैं और एक प्रशन तीन नंबर का आता हैं दो प्लस एक अध्याई तीन मानो जनन यह अध्याय तीन नंबर का है इसमें एक प्रशन एक नंबर का आता है और एक प्रशन दो नंबर का आता है इसके अंदर हम नर वह मादा जनन तंतर सरंचना नर जनन तंतर और मादा जनन तंतर की सरंचना का अधियन करेंगी उसके बाद में मानो में युगमक जनन का अधियन करेंगे इनकी नर जनन तंतर के अंदर वर्शन के अंदर सुक्राणों का निर्मान कैसे होता है और मादा जनन तंतर के अंड़ाशे में अंड़ाणों का निर्मान कैसे होता है तो यह युगमक जनन की प्रक्रिया है वो किस प्रकार से होती है इसका का अध्यन करेंगे अगला इसमें अध्यन बिंदू है मानों में निशेशन कि फर्टिलाइजेशन यह न कि युग्मक निर्मान के बाद बने हुए युग्मक को में सल्यन कैसे होता है निशेशन क्रिया किस प्रकार से होती है तो इस किरिया का अध्यनम है इसमें करेंगे अगला जो बिंदू है इसमें वह हैं कि मानव में भुरुण परिवर्धन भुरुण परिवर्धन निशेशन किरिया के बाद बने हुए युगमन से भुरुण का परिवर्धन कैसे होता है मानव में आर्थव चक्र कि मादा जनन तंतर के अंदर लेंगिक जनन के दोरान जो लेंगिक घटनाए घटती है वह घटनाए आर्थव चक्र कहलाती है इसका दिन इसके अंदर करेंगे और प्रशव व दुग्द इस्त्रावन अगला अध्याय अध्याय चार जनन स्वास्थियर यह दो नंबर का अध्याय है इसके अंदर एक ही प्रशन आता है लगबग दो नंबर का होता है इनके अंदर हम मानो जन संक्या जनम नियंत्रन गर्ब निरोधक उपाए और यौन शंक्रमित्रोग इसके अलावा इसमें जनन अशम्ता इन बिंदों का दियन जनन स्वास्थिय के अंदर करेंगे एकाई साथ आनुवन्सी की तथा विकास जनेटिक्स एंड एवैलिशन यह एकाई जो है वह चौदा नंबर की हैं कि इसके अंदर तीन अध्याय आते हैं कौन कौन से अध्याय यह देखिए अध्याय कि पांच कि वन्शागती और विविद ताके शिद्दान्त कि अध्याय प्रेंसीपल आफ एंहेरिटेंस एंड वैरियाशन यह अध्याय जो है वह पांच नंबर का यह अध्याय जो है वह पांच नंबर का है कि इस अध्याय के ताथ हम कि मैंडल के अनुवान सिक्ता के नियम एसके अंदर परभाविक्ता कानियम युग्मोकों की सुट्ता कानियम शॉत्तंतर अफ्यूहन कानियम और एक संकर संकरण, दी संकर संकरण और बहु संकर संकरण, यहन की एक जीन की वनसागती, दो जीनों की वनसागती का अध्यन और अनेक जीनों की वनसागती का अध्यन है, वो मैंडल के अनुवान सिक्ता के नियम कत्यात पड़ेंगे, अगला जो है वो है लिंग उत्परिवर्थन मुटेशन डिने अनुकरमों में परिवर्थन के कारण जो विकरती उत्पन होती है वो उत्परिवर्थन कहला तो यह उत्परिवर्थन कैसे होता अगला जो है आनुवन सिख विकार जैणेटिक डिसाइडर यह यह नहीं कि डिने के अंदर या जीनों के अंदर परिवर्थन से या सिक पदारतों में परिवर्तन से किस प्रकार्चे रोग होते हैं ऐसे रोगों को अनुवांसिक रोग या अनुवांसिक विकार कहते हैं कौन-कौन कि इसमें अगला अध्याय अध्याय च्छ वन्षा गती के आन्विक आधार मौलिकूलर बैसिस आफ एन्हेरी टैंज यह अध्याय जो है वह अच्छा नमर का है इसमें दो प्रसंद जो होते हैं वह एक नमर के आते हैं और इसमें एक प्रसंद जो होता हैं वह चार नमर का एक एक प्लस दो प्लस एक काट इनके अंदर इस अध्याय के अंदर हम निम्न बिन्दूव का अध्यन करेंगे एक अनुआंसिक पदार्थ डियने का आनुवांसिक पदार्त DNA की सरंचन DNA का दीकुनलित मोडल और दूसरा DNA प्रतिकृति DNA यहने की DNA अपने समान प्रतियों का निर्मान कैसे करता है DNA से प्रतियां कैसे बनते हैं तो DNA की प्रतिकृति किस प्रकार से होती है तो इसका अधियन करेंगे अगला बिंदू होगा अनुलेखन ट्रांस्क्रिप्शन DNA से mRNA का निर्मान कैसे होता है DNA से RNA का निर्मान जो होता है वो अनुलेखन खिलाता है यहने की DNA की प्रति से mRNA की प्रति का निर्मान होता है तो कैसे बनती हैं यह किरिया इसके अंदर पन पढ़ीगी उसके बाद में बना हुआ जो RNA है उससे प्रोटीन का निर्मान होता है इसके लिए अनुवान सिक कूट अनुवान सिक कूट का आधिन करेंगे जिसे जेनेटिक कोड बोलते हैं यहना कि mRNA से प्रोटीन के निर्मान के लिए विशेश प्रकार के अनुवान सिक त्रिक बनते हैं अनुवान सिक कोड बनते हैं जो एक त्रिक कोड जो होता है वो एक एमीनो अमल को निरुपित करता है और एमीनो अमलों की स्रंखला बनती है इनकी प्रोटीन का निर्मान होता है तो यह अनुवांसी कूट के बारे में इसमें अध्यन करेंगी उसके बाद में पढ़ेंगे अनुवादन translation रुप अंतरन कहते हैं जिन की बना हुआ RNA से प्रोटीन का निर्बान कैसे होता है अन्वां से कूट का प्रहोक के दॉबरा कि प्रकार से प्रोटीन का निर्मान होता हैं तो यानुवादशन क्यलात है और माल जिनौर्व परियोधना इसके अंदर अगला बिंदू होगा मानव जिनौम परियोधना मानव जिनौम परियोधना और अंतीम है वो है डीने फिंगर प्रिंटिंग इन बिंदूआं का अध्यन जो है वो वनसागती के आण्मिक अधार जो है इस अध्याय के तहत करेंगे जो च्छा नंबर का है इसका अंतीम अध्याय जो है एकाई साथ का वो है विकास अध्याय साथ विकास यहाँ तीन नंबर का अध्याय है इसमें एक प्रशन एक नंबर का और एक प्रशन दो नंबर का अध्याय इसके अंदर जीव की उत्पति से लेकर करती उत्ति अध्याय तक सभे घंटनाओ का अध्याय जीव की उत्पति कैसी ओफिर मानो कैसे बना यहन कि सारा विकास जो है यहां मानो विकास तक की खटनाओं का अज दिन इसके अंदर